Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए फिर से एक स्टॉक को यहाँ पे कवर करने की कोशिश कर रहे हैं जिसका टारगेट 350 प्लस की उम्मीदें रखी हैं। क्यों रखी हैं? और एक और इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत बड़ी चीज आप सीखने वाले हो गोल के ऊपर। ऑल्दो हर वीडियो में हम देखिए लर्निंग की ही बात करते हैं, अलग-अलग तरीके की लर्निंग, क्योंकि जब एग्जाम्पल चेंज होता है तो उसके बेस पे थोड़ा सा कंटेंट आपका ऊपर नीचे हो जाता है, बट बेसिक्स जो रहते हैं वही कॉमन होते हैं और हर वीडियो में वो बेसिक्स आपको रिपीट होते हुए दिखेंगे। और बहुत अच्छी बात है, बार-बार जो चीज़ें रिपीट होते हुए दिखती है तो वो दिमाग में बिल्कुल आसानी से बैठती हैं। तो रिस्क समझो, प्रोसेस को फॉलो करो। मैं बार-बार आपको कहता हूं कि गोल समझो, रिस्क समझो, प्रोसेस को फॉलो करो। इन बिटवीन जो उतार चढ़ाव आता है वो आपके गोल के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको निकलना है या बने रहना है। तो चलिए समझते हैं डिटेल में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो Join Button पर क्लिक करके। और ये वीडियो जो आपके सामने अभी आ रहा है ना, उसका जो कारण है वो है खंडेलवाल जी। देखिए ये रौनक खंडेलवाल जी AXISCADES के ऊपर बात कर रहे हैं। ये जो आप कह रहे हो कि टारगेट दिया, देखिए ऐसा हमारा कोई टिप या रिकमेंडेशन वाली सर्विस है नहीं कि हम कोई, कोई टारगेट यहाँ पे देते हैं या आपको कहते हैं कि ये स्टॉप लॉस है, इस तरीके से कोई लेवल्स आपके साथ शेयर करते हैं। हम यहाँ पर लर्निंग की और प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। अब इन बिटवीन मैं आपके इस कमेंट के ऊपर एक क्या होल्ड करना चाहिए या एग्जिट करना चाहिए, मैं आपको क्लियर कट, मैं आपको इसका प्रोसेस आपको बताऊंगा जिसके थ्रू आपको बहुत कुछ समझ में आए। देखिए जब मैं एक स्टॉक के बारे में आपको कहूंगा भाई निकल लो, खरीद लो, उससे क्या होता है, वो आप एक पर्टिकुलर टिप या रिकमेंडेशन हो जाती है। उसमें तो भाई बहुत ही खतरनाक सिचुएशन, मैं बहुत खतरनाक मानता हूं टिप या रिकमेंडेशन वाली चीजों को, लेकिन जब आप प्रोसेस के ऊपर समझते हो तो फिर आपको डिपेंडेंसी खत्म हो जाती है। आप खुद ही एनालाइज करके खुद ही आपकी थॉट प्रोसेस बनती है और उस थॉट प्रोसेस के हिसाब से आप खुद ही डिसीजन लेते हो। अब आप बात कर रहे थे AXISCADES टेक्नोलॉजीज की। AXISCADES का पहला वीडियो जब हम आपके लिए लेके आए थे, स्टॉक अंडर 100 उस टाइम पे था, दिसंबर 16 की ये बात है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। ये देखिए 95 का ये प्राइस लेवल है। और ये मेजर कारण आपके सामने स्टॉक लाने का क्या था, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो इसको वीडियो को तसल्ली से देखोगे, आधी से ज़्यादा चीज़ें आपको तभी क्लियर हो जाएंगी। कई बार क्या होता है कि चीज़ें समझ में नहीं आती, तो आपको मैं ये कहूँगा कि प्राइस एक्शन वाली सीरीज को ना ज्वाइन कीजिए। उसमें आपको ऐसा नहीं कोई लाखों रुपए की फीस या हजारों रुपए की फीस कोई पड़ रही है, उसको ज्वाइन कीजिए, उससे बेसिक्स आपको समझ में आएंगे और भी वीडियो हम उसमें ऐड करते रहते हैं। जिस जिस हिसाब से हमको लगता है कि हाँ अब ये चीज़ आनी चाहिए, अब ये चीज़ आनी चाहिए, ऐड करते रहते हैं। और लेकिन जब आप प्राइस एक्शन को सीखोगे ना, जो गोल समझने की मैं बारे में बात कर रहा हूं उसको देखिए। अब आप अब AXISCADES को अगर आप तसल्ली से देखोगे, इसका जरा रेवेन्यू देखिए लगातार बढ़ता हुआ, ये फंडामेंटल की बात है। लेकिन हम आपके लिए जो वीडियो लेके आए थे उसका मेजर कारण क्या था, उसका मेजर कारण था ये, अब आप समझ गए होंगे। देखिए हमेशा याद रखें, इसका मेजर कारण था AXISCADES टेक्नोलॉजीज का आपके सामने वीडियो लाने का ये करेक्शन।
और वो भी मंथली की correction with proper volume thing. अब आप समझ गए होंगे। अब आपने मान लो 9500 के आस के आसपास आपने एंट्री करी इसमें और आपका स्टॉप लॉस डीप वाला ये है, इमीडिएट वाला ये है और ये मंथली का अभी रैली जो है स्टार्ट ही हुई है। अब आपका क्वेश्चन है होल्ड करें या एग्जिट करें, तो ये क्या हुआ, ये क्या हुआ देखिए, इसका मतलब आपको गोल पता नहीं है। देखिए अप फ्रंट मैं कहूंगा आपको गोल नहीं पता, गोल इन द सेंस आप मंथली के हिसाब से जा रहे हो, आपने कहा भाई मेरा यहाँ पे चीजें पूरी हो गई मैं निकल जाता हूँ, ठीक है। अगर आपने, अब मैं आपको दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग की ये चीजें हैं। देखिए अब मान लो आपने टारगेट ही इस लेवल का किया था और आपका टारगेट पूरा हो गया, आप निकल गए, आपने कहा भाई मुझे नहीं फर्क पड़ता कहीं भी जाए, मेरा तो 107 108 का ये हाई लेवल का टारगेट था, कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़िया है, निकल लो। समझ लो इस पार्ट को। भाई आपने जब यही टारगेट किया था आपका अचीव हो गया, प्रॉफिट बुक करो निकल लो, आपका जो प्लान था वो एग्जीक्यूट हो गया और सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया, तो क्या इशू है। अब ये हो गया खाली यहीं तक का, समझ रहे हो, क्लियर, बिल्कुल बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, क्लियर, क्लैरिटी हो रही है कि नहीं हो रही है। देखिए अब आगे बात करते हैं। देखिए ये बहुत सारे लोगों की काम की बात है, AXISCADES की हम बात कर रहे हैं, इसका वीडियो तभी पिछले बार जब हमने ये वॉल्यूम को देखा आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था। अब हम करते हैं मंथली के स्विंग की बात, क्योंकि अभी जस्ट स्टार्टिंग हो रही है। अब इस मंथ में और ये ऊपर अभी जाने की कोशिश कर रहा है। अब मान लो ये इंपल्स यहाँ से स्टार्ट हुई अभी और ये ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेट करके ये आप कहोगे यार ये चला गया इन एरियाज में, 200 के एरियाज में, देख रहे हो। अब आपने इन एरियाज का अगर टारगेट किया होगा, 200 180 के एरिया का अगर टारगेट किया होगा तो आपका अचीव हो गया। आपने कहा भैया मैंने, अब आपने इन एरियाज का टारगेट क्यों किया था भैया, इस लिक्विडिटी एरिया को देखते हुए आपने इस एरिया का टारगेट किया था, कोई दिक्कत नहीं। अब आपका प्रॉफिट बुक आप क्लोज कर सकते हो, या फिर पार्शियली आपने सोचा भाई मैंने यहाँ पे इसके 1000 शेयर खरीद लिए, मैं काम करता हूँ 25% बेच देता हूँ, बाकी मैं इसको रखे रखता हूँ, स्टॉप लॉस को और ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ। These are just your strategies, ये आपकी अलग-अलग तरीके की स्ट्रेटेजीज इसमें बन सकती हैं, समझो इस पार्ट को। अब आपने कहा नहीं भाई इस एरिया तक मेरा टारगेट है, मैं अब यहाँ पे खाली कर देता हूँ पूरा, थोड़ा बहुत ही रखता हूँ, हल्का फुल्का रखता हूँ जो कि 350 तक जाएगा। ये सारी चीजें प्रोसेस के बीच में आ रही है धीरे धीरे करके। अब आप देखो अभी तो क्या है, अब आपको यार अभी तो चीजें स्टार्ट हो रही हैं, अभी तो हम मंथली पे मोमेंटम पे आए हैं, अभी तो अब आपको यार हाँ अभी तो हम मंथली पे मोमेंटम पे आए हैं, लेकिन मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहता, एक काम करता हूँ पोजीशन साइज रिड्यूस कर लेते हैं और उसके बाद देखेंगे मंथली पे। ये, ये these are different different points, देख रहे हो इस पार्ट को। अब देखिए AXISCADES क्यों सामने आया था हमारे सामने, इसीलिए आया था क्योंकि हमें इंपल्स में वॉल्यूम दिखा था, करेक्शन में वॉल्यूम खत्म और फिर से इंपल्स बनती रही, उससे पहले हमारी नज़रों में ये आ गया और हमने आपके लिए वीडियो क्रिएट कर दिया। अब ये देखिए, अब आते हैं हम वीकली चार्ट्स पे। ये वीकली चार्ट्स है, ये दिसंबर में जब वीडियो आया था तो ये लेवल था, देखिए ये जस्ट स्टार्ट हो रहा था, ये पार्ट जो है वो स्टार्ट हो रहा था और इसीलिए 95 की रेंज में हम आपके लिए वीडियो लेके आए। ऑल्दो इसने एक बहुत ही बेहतरीन, मैं कहूँगा 20% का रन ऑलरेडी दे दिया है। अब ये काइंड ऑफ ये कहो कि ब्रेकआउट के बाद का पुल बैक सिचुएशन यहाँ पे चल रही है, चल रही है कि नहीं चल रही? वीकली पे कहाँ चुक आ चुके हैं हम, देखिए आपको क्या हुआ यार, अगर ये कंसोलिडेशन अगर एक आध हफ्ते में और यहाँ पे जो है रिजॉल्व होती है तो और रैली आपको देखने को मिल सकती है। तो ये अलग-अलग तरीके की प्रोसेस में इन बिटवीन जो है नई नई चीज़ें आपके लिए आएंगी। अब देखिए, अब यहाँ पे फिलहाल हमारा अगर स्टॉप लॉस हमने इस, इस एरिया के बाद बाई किया तो कि हमारा स्टॉप लॉस अगर यहाँ पे है, अब जैसे ये, ये ब्रेकआउट यहाँ से ऊपर जाएगा तो ये एरिया आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो जाएगा, ताकि एटलीस्ट इतना प्रॉफिट जो आपका है वो लॉक हो जाए और आगे की सिचुएशन में आप पोजीशन साइज अपना पोजीशन जो है वो बढ़ा भी सकते हो या इंटैक्ट रख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप देखिए, मान लो ये मंथली की इंपल्स रनिंग है, अब इसके अंदर वीकली की क्या होंगी करेक्शंस आपको देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। वीकली की करेक्शन कई बार क्या होता है जो इलिक्विड स्टॉक्स होते हैं वो सीधे भाग जाते हैं, लेकिन जो प्रॉपरली स्टॉक्स होते हैं वो थोड़ा सा आपको करेक्शन देते रहते हैं, अलग-अलग तरीके की अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं। उनमें पोजिशनल बनने के लिए आपको यहाँ पे आप और पोजीशन आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो, अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल कर सकते हो कि आपका जो है प्रॉफिट जो है लॉक होता रहे। तो ये, ये, ये सारी चीज़ें छोटी-छोटी चीज़ें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन हम इस स्टॉक को मंथली जो आपके लिए वीडियो लेके आए थे उसमें मेजर मकसद जो था वो मंथली की करेक्शन, लो वॉल्यूम के करेक्शन रिजॉल्व होते हुए दिख रही थी, वो कारण था। और ऐसा लग रहा था कि हाँ ये रैली बड़ी आ सकती है और साढ़े तीन सौ का जो टारगेट था ना वो कई सालों में भी पूरा हो सकता है और बहुत जल्दी भी अचीव हो सकता है, क्योंकि मंथली टाइम फ्रेम बहुत बड़ा है। ये लेवल था वो साढ़े तीन सौ का, ये लिक्विडिटी एरिया थे वो साढ़े तीन सौ के। लेकिन इस लिक्विडिटी एरिया तक पहुंचने तक अगर ये इस एरिया तक जाता है तो definitely there will be many opportunities in between, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है इन बिटवीन आपको क्या हाँ यार। और ये देखिए आप, ये सुपर मोमेंटम एरिया में प्रवेश कर दिया, आरएसआई इसने अपनी रेंज को शिफ्ट कर लिया, क्योंकि ये पूरी की पूरी अब तक डाउन साइड की रेंज चल रही थी। इसने रेंज शिफ्ट के बाद आप देखोगे तो पहली बार फिर ये करेक्शन, ये रिजॉल्व, अब इस तरीके से आरएसआई पे भी आपको सिचुएशन देखने को मिल सकती है। तो समझ जरूर रहे होंगे, उम्मीद करता हूं कि चीजें आपको क्लियर हो रही होंगी। मैं डेली टाइम फ्रेम पे आता हूं, अब देखिए अभी डेली टाइम फ्रेम है, डेली टाइम फ्रेम पे हम यहाँ पे डाउन थे, हम बहुत जल्दी इस एरिया में आपके लिए वीडियो ले आए थे जब ये चीजें स्टार्ट ही हो रही थी, बुलिश क्रॉस बना ही था। और अगर आप डेली टाइम फ्रेम को तसल्ली से देखोगे तो अभी कैसी सिचुएशन है, अब देखिए अब आप ये एरिया ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है, ये एरिया ब्रेकआउट हुआ था। अभी कहाँ पे अब हम हैं, अभी हम काइंड ऑफ इसी एरिया के अंदर देखिए पुल बैक मार रहे हैं। जैसे ही ये वापस ये रिजॉल्व होगा, हाँ अगर आपने बहुत जल्दी इसमें एंट्री किया तो आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके यहाँ पे लगा सकते हो कि नहीं भैया सौ से नीचे जाएगा मुझे तो निकलना है, इस तरीके की सिचुएशन। तो ये, ये सारी प्रोसेस के पार्ट हैं, छोटी-छोटी चीजें जरूर है लेकिन प्रोसेस के पार्ट है। बट फिलहाल आप एक मंथली करेक्ट, डेली की करेक्शन में हो, मंथली की इंपल्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और, और यहाँ पे आपको ये करेक्शंस अगर आप मंथली के हिसाब से और लंबा जाना चाहते हो तो इन करेक्शंस को एंड्योर करना पड़ता है, समझो इन करेक्शन को झेलना पड़ता है, तभी आपको आगे लॉन्ग रन में ये लेके जाएगा। तो समझना है कि आपका गोल क्या है। तो इसीलिए मैं बार-बार आपको कहता हूं कि गोल समझो, क्योंकि गोल के बेसिस पे आपके जो है एक्शंस, आपका जो रिस्क है, आपका जो एक्शंस है वो गोल के बेसिस पे ही डिफाइन होते हैं। गोल के बेसिस पे मंथली और वीकली का जब भी आप टाइम फ्रेम लेते हो तो वहां पे आपका पोजीशन साइज क्या होता है, कम, और रिस्क जो है, रिस्क क्योंकि रिस्क वहां पे डीप हो सकता है, तो इसीलिए पोजीशन साइज को आपको मैनेज करके अपने रिस्क को मैनेज करना होता है। फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you, thank you for watching the video.